हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with Akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम मेंस के पेपर फर्स्ट जो हमारा चल रहा है मध्य प्रदेश का इतिहास या मध्य प्रदेश की स्वतंत्रता संग्राम, मैंने बताया था कि किस प्रकार से उसका सिलेबस है, क्या क्या आपको पढ़ना है। जो मेरे जो ये एल सेवन है, इसकी तीन वीडियो मैंने मध्य प्रदेश के स्वतंत्रता संग्राम पे बनाई है और तीन वीडियो मैंने भूगर्भ शास्त्र पर बनाई है, तो वो अगर आपने नहीं देखी हो तो पूरी देख लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम जिस क्वेश्चन पर फोकस करने वाले हैं वो है 1857 की क्रांति में मध्य प्रदेश की महिलाओं का योगदान। मध्य प्रदेश की महिलाओं का योगदान पढ़ना है 1857 की क्रांति में। मध्य प्रदेश में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की अनवरत श्रृंखला का प्रारंभ हुआ। कहाँ पे हुआ था? मध्य प्रदेश में स्वतंत्रता संग्राम की अनवरत श्रृंखला का जो प्रारंभ हुआ था, इसमें महिलाएँ भी जो थीं वो पीछे नहीं थीं, बल्कि अंग्रेजों के पसीने छुड़ाने में ये अव्वल रही थी। महिलाओं के योगदान के बारे में आ जाए तो आप ये इंट्रो बहुत ही अच्छे से लिख सकते हैं। आ, किसी भी आ, किसी भी पर्टिकुलर एक आ, महिला के बारे में भी आपसे पूछ लिया जाए पाँच नंबर में भी, तो भी आप इसका इंट्रो इस प्रकार से डाल सकते हैं। तो सबसे पहले हम रानी लक्ष्मीबाई बोलें, रानी लक्ष्मीबाई के बारे में पढ़ते हैं। ये रानी लक्ष्मीबाई के बारे में आपको सिंगल भी पाँच नंबर में पूछा जा सकता है। अठारह सौ सत्तावन भारतीय विद्रोह की प्रमुख व्यक्तित्वों में से एक थी रानी लक्ष्मीबाई। उन्हें भारत में ब्रिटिश शासन के प्रतिशोध के प्रतीक के रूप में देखा जाता है। उन्हें भारत में ब्रिटिश शासन के प्रतिशोध के प्रतीक के रूप में देखा जाता है। इनका जन्म कहाँ हुआ था? 19 नवंबर। ये जो 19 नवंबर को जो जन्म हुआ था ये पूछा जाता है। 19 नवंबर को जो जन्म हुआ था वो पूछा जाता है कि महारानी लक्ष्मीबाई का जन्म कब हुआ था। ये आपके प्रीलिम्स का प्रमुख फैक्ट बन जाता है। और कहाँ पे हुआ था ये बहुत बार वनडे एग्जाम में पूछा है कि महारानी लक्ष्मीबाई का जन्म कहाँ पे हुआ था, तो उत्तर प्रदेश के वाराणसी में हुआ था 1828 में। और उनका वास्तविक नाम था मणिकर्णिका। ये इनका जो है पर्सनल डिटेल इनके बारे में हो गई। और 29 वर्ष की उम्र में इन्होंने अंग्रेजी साम्राज्य की सेना के साथ युद्ध किया था और रणभूमि में वीरगति को ये प्राप्त हुई थी। इन्होंने सर पर तलवार से सिर पर तलवार से वार किया था खुद को। और इनका जन्म वाराणसी में हुआ था और इनकी जो मृत्यु है वो ग्वालियर में हुई थी। इनके पति का नाम राजा गंगाधर राव नेवलकर था। पति का नाम क्या था? राजा गंगाधर राव नेवलकर था। और ऐसा बोलता है कि बोला जाता है कि इनके जो पोते पोती हैं जिन्होंने दत्तक पुत्र लिया था इनको दामोदर राव, उनका पोते या नाती का नाम लक्ष्मण राव है।
अब इनकी स्वतंत्रता संग्राम में भूमिका क्या रही वो हम पढ़ते हैं। तो रानी लक्ष्मीबाई स्वतंत्रता के लिए भारत के संघर्ष के बहादुर योद्धाओं में से एक थी। वर्ष अठारह सौ तिरपन में जब झांसी के महाराजा की मृत्यु हुई थी तो रानी लक्ष्मीबाई ने अंग्रेजों के खिलाफ बहादुरी से लड़ाई लड़ी ताकि झांसी को साम्राज्य को विलय से बचाया जा सके और 17 जून अठारह सौ अट्ठावन को युद्ध के मैदान में लड़ते हुए उनकी मृत्यु हो गई थी। तो एक एक पर्टिकुलर के बारे में हमको लिखना है तो हमें उनके बारे में थोड़ा सा पर्सनल लिखने लेना है कि क्या उनका जन्म हुआ, कहाँ से किस क्षेत्र की थी, और फिर उनके जो विद्रोह के बारे में लिखा है, कहाँ से उन्होंने उनकी क्या भूमिका रही थी, झांसी को बचाते हुए उनकी मौत हो गई थी, तो ये हम उनकी भूमिका लिख सकते हैं। दूसरा है रानी झल झलकारी बाई। झलकारी बाई झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की महिला सेना दुर्गा दल जो था, एक महिला सेना नाम थी दुर्गा दुर्गा दल नाम से, उसकी सेनापति थी झलकारी बाई। और 22 नवंबर 1830 को झांसी के पास भोजला गांव में इनका जन्म हुआ था। इसके बाद झलकारी बाई जो थी वो लक्ष्मीबाई की हमशक्ल थी। झलकारी बाई क्या थी? लक्ष्मीबाई की हमशक्ल थी और इस कारण शत्रु को धोखा देने के लिए ये हमेशा ही रानी लक्ष्मीबाई का भेष बदलती थी, बदलकर चली जाती थी। और एक बार की बात है, रानी लक्ष्मीबाई शत्रुओं से एक बार घिर गई थी, तब झलकारी ने कहा कि आप यहाँ से जाइए, मैं लड़ती हूँ और मैं आपकी जगह पे लड़ती हूँ। रानी वहाँ से चली गई और झलकारी उनके वेश में लड़ती रहीं। झलकारी बाई की गाथा आज भी बुंदेलखंड की लोक गाथाओं और लोकगीतों में जा, जानी जाती है, क्योंकि वो उनसे लड़ती रही थी और लड़ते लड़ते ही अचानक से उन्होंने वीरगति को प्राप्त कर लिया था। झांसी के ही पास एक भोजला गाँव है, वहाँ पर इनका जन्म हुआ था और ये बचपन से ही घुड़सवारी, अर्थ अस्त्र शास्त्र की कला और योद्धा की तरह लड़ती थी और इन्होंने बचपन में ही ये सब कलाएं सीख ली थी। उनका चेहरा जो है वो झांसी की रानी से बहुत ज़्यादा मिल मिल मिलता जुलता था, तो जिसकी कि जिसके कारण वो अंग्रेज़ों को आसानी से चकमा दे देती थी। तो ये सभी चीज़ें याद रखिएगा झलकारी बाई की समाधि। इसके बाद आपसे पूछे झलकारी बाई की समाधि कहाँ है, ये ज़रूर पूछा जा सकता है प्रीलिम्स में। तो झलकारी बाई की जो समाधि है वो ग्वालियर में है। कहाँ है झलकारी बाई की समाधि? ग्वालियर में है। अगला है रानी अवंती बाई। अगला है रानी अवंती बाई। तो रानी अवंतीबाई लोधी बोला जाता है इनको, वैसे तो जनरली रानी अवंतीबाई लोधी बोला जाता है। और ये एक स्वतंत्रता सेनानी थी, रामगढ़ की ये रानी थी। इनका विद्रोह क्षेत्र क्या था? रामगढ़ था, तो मतलब ये रामगढ़ की रानी थी। क्या थी? रामगढ़ की रानी थी।
अवंतीबाई ने अंग्रेज सेनापति बार्डन को हराया था। अवंतीबाई ने क्या किया था? अंग्रेजी, अंग्रेज एक सेनापति थे वार्डन, उनको हराया था। रानी अवंतीबाई ने अंग्रेज सेनापति बॉर्डन को हराया था, ये याद रखना, ये भी पूछा जा सकता है। इनका जो जन्म हुआ था वो डिंडोरी में हुआ था। रानी अवंतीबाई का जन्म कहाँ पे हुआ था? तो रानी अवंतीबाई का जन्म डिंडोरी में हुआ था और 1831 में हुआ था। जन्म भी याद रखना, 1831 में इनका जन्म डिंडोरी में हुआ था और 16 अगस्त 1831 को इनका जन्म हुआ था और 20 मार्च अठारह सौ अट्ठावन को इनकी मृत्यु हो गई थी और ये राजपूत कही जाती हैं। मध्य प्रदेश में एक देवहारगढ़ नाम की जगह है जहाँ पर इनकी मृत्यु हुई थी। इसके बाद अवंती को रामगढ़ की लक्ष्मीबाई कहा जाता है। अवंती को क्या कहा जाता है? अवंती को रामगढ़ की लक्ष्मीबाई भी कहा जाता है। तो अब अवंतीबाई के बारे में फैक्ट ज़रूर याद रखिएगा कि इनको रामगढ़ की लक्ष्मीबाई कहा जाता है। ये भी पूछ सकते हैं कि रामगढ़ की लक्ष्मीबाई किसको कहा जाता है। रानी ने अंग्रेजी शासन के विरुद्ध विद्रोह किया था और अपने राज्य से कोर्ट ऑफ वार्ड उस समय लगा हुआ था। कोर्ट ऑफ वार्ड उनको, उनके अधिकारियों को उसने भगा दिया था, क्योंकि उसके राज्य पर अधिकार करने अधिकारी आए थे, उन्होंने उन अधिकारियों को भगा दिया था और क्रांति अपने हाथ में ले ली थी। तो एक मध्य प्रदेश की अठारह सत्तावन की क्रांति में रानी अवंतीबाई याद रखिएगा। अभी हमने झलकारी बाई के बारे में पढ़ा, रानी लक्ष्मीबाई के बारे में पढ़ा और रानी अवंतीबाई के बारे में पढ़ा। अब हम पढ़ते हैं गिरधारी बाई। फ्रेंड्स, ये मेरा मेंस का पूरा पैकेज है चवालीस बुकलेट का, जिसमें पाँच और ग्यारह नंबर की बत्तीस बुकलेट मिलती हैं, तीन नंबर की बारह बुकलेट मिलती हैं, पच्चीस व्हाट्सएप के ग्रुप मिलते हैं। अभी एक पैकेज दिया जा रहा है आपको अट्ठावन बुकलेट का, जिसमें हम प्रीलिम्स के जो बारह हज़ार एम सी क्यू के तीन प्रैक्टिस सेट आपको दे रहे हैं, ग्यारह बुकलेट प्रीलिम्स के नोट्स दे रहे हैं जो कि बहुत शानदार नोट्स हैं। कुछ कुछ बुकलेट पूरी हैंड रिटन बनाई गई हैं और चवालीस बुकलेट इसमें आपको मेंस के हैं। ये पूरा 2024 के लिए एक पैकेज तैयार किया गया है, 2024 प्रीलिम्स प्लस मेंस। इसको आप टारगेट बनाकर बहुत अच्छे से तैयार कर सकते हो, बहुत अच्छे से इसको पढ़ सकते हो। तो और इसमें आपको पेपर फर्स्ट से लेके पेपर सिक्स तक के सभी यूनिट कवर मिलेंगे, सभी प्रश्नोत्तर इसमें कवर मिलेंगे और ये हस्तलिखित नोट्स, फ्लो चार्ट, डायग्राम सहित है। मेंस के जो आपको ग्रुप मिलेंगे उनमें हम आपको करंट अफेयर से जुड़े हुए प्रश्न कराएँगे, या आप जो स्टैटिक कोई भी प्रश्न घुमा फिरा के आ सक आ सकता है, जैसे कि राष्ट्रपति अपनी मनमानी नहीं कर सकता क्यों, इस प्रकार के जो क्वेश्चन होते हैं शीर्षक वाले, वो क्वेश्चन हम इन ग्रुप में कराते हैं। मतलब नोट्स के अलावा भी हम इनमें आपकी तैयारी कराते रहते हैं। ये जो ग्रुप है हम आपको तब तक नहीं हटाएंगे इन ग्रुप से जब तक आप जुड़ना चाहें। जब आप खुद ही हटेंगे हम आपको नहीं हटाएंगे, चाहे हमारा मेंस का ग्रुप हो चाहे हमारा प्रीलिम्स का ग्रुप हो। तो अगर आप हमारी ये नोट्स लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, हार्ड और सॉफ्ट कॉपी दोनों में उपलब्ध है। ये जो पूरा पैकेज है वो इस तरह के बॉक्स में आपको आता है, आपके घर पहुँचता है।
एक बड़ा पंद्रह से बीस किलो का बॉक्स रहता है जिसमें पूरी बुकलेट आपकी रखी हुई आती हैं। इसके अलावा अगर आप सॉफ्ट कॉपी लेना चाहते हैं तो आप हमारी सॉफ्ट कॉपी भी आप हमसे परचेज़ कर सकते हैं। सॉफ्ट कॉपी आपको तुरंत ही व्हाट्सएप पर मिल जाएंगी और हार्ड कॉपी आपके घर पे आएंगी। इस तरह से ये पूरा पैकेज आपको अट्ठावन बुकलेट का मिलता है। साथ में अगर आप 2014 से 20 तक के सॉल्ड पेपर भी लेना चाहते हैं तो आप उसकी भी आठ बुकलेट ले सकते हैं। तो ये सिक्सटी सिक्सटी सिक्स बुकलेट का पैकेज हो जाता है। तो ये कोई भी पैकेज आप हमारा मेंस का लेना चाहते हैं या हमारा जो 2024 का पूरा पैकेज आप लेना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। अगला पढ़ते हैं हम गिरधारी बाई। गिर जैसे कि जैसे कि जो झलकारी बाई थी वो रानी लक्ष्मीबाई की संरक्षिका थी, ऐसे ही गिरधारी बाई अवंती बाई की संरक्षिका थी। अवंती बाई की संरक्षिका थी गिरधारी बाई। इनका विद्रोह क्षेत्र जो है वो रामगढ़ ही है। उन्हीं के ही इर्द गिर्द इनकी कहानी घूमती है। जिस तरह से झलकारी बाई थी उसी तरह इन्होंने भी वीरगति को प्राप्त हुई थी रामगढ़ को बचाते बचाते। तो ये याद रखिएगा। इसके बाद एक और क्वेश्चन पूछता पूछा जाता है कि प्रथम शहीद वीरांगना कौन थी? वीरांगना मतलब महिला कौन थी प्रथम शहीद वीरांगना? तो हमारे मध्य प्रदेश की ही अवंती बाई थी। तो ये भी गिरधारी बाई का भी ध्यान रखना, कहाँ का क्षेत्र था? रामगढ़ का था। अवंती बाई की ये संरक्षिका थी और इनकी जो समाधि है वो मंडला में है। गिरधारी बाई की समाधि कहाँ पर है? मंडला में है। अगला है, अगला क्वेश्चन है, मतलब अगला ये जो अगली महिला हैं रानी तपस्विनी। इनका वास्तविक नाम जो था वो सुनंदा था और ये रानी लक्ष्मीबाई की भतीजी थी। बहुत कम लोगों ने इनका नाम सुना होगा। ये रानी लक्ष्मीबाई की भतीजी थी और बेलूर के जमींदार थे नारायण राव, नारायण राव की ये बेटी थी। इनके बारे में बहुत कम लोगों को जानकारी है और उन्होंने अठारह सौ सत्तावन के भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में जमकर अंग्रेजों से लड़ाई की थी। क्रांति की विफलता के बाद इनको तिरुचिरापल्ली की जेल में भी रखा था। ये आपसे प्रीलिम्स में फैक्ट पूछ सकते हैं, ये प्रीलिम्स में इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान जो रानी तपस्विनी थी उनको किस जेल में रखा गया था? तो उनको तिरुचिरापल्ली की जेल में कैद करके रखा था। कहाँ पे? तिरुचिरापल्ली की जेल में। ये साथ साथ में प्रीलिम्स के भी फैक्ट मैं बताती जाती हूँ, तो उनको नोट डाउन करते जाया कीजिए। अगला है रानी द्रौपदी बाई। रानी द्रौपदी बाई कौन है? इनका विद्रोह क्षेत्र जो था मध्य भारत धार। रानी द्रौपदी बाई कहाँ की थी ये रानी द्रौपदी बाई? ये धार जिले की थी रानी द्रौपदी बाई। कहाँ की थी रानी द्रौपदी बाई? ये धार जिले की थी और इन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में एक अलग ही योगदान दिया था। और सबसे पहले ये बोला जाता है कि मद मालवा क्षेत्र की छोटी सी रियासत थी धार, उस धार रियासत की ये प्रसिद्ध वीरांगना थी और इनका जो धार क्षेत्र में अंग्रेज़ों के खिलाफ संघर्ष करने में एक महत्वपूर्ण योगदान था। 22 मई अठारह सौ सत्तावन को धार के राजा की मृत्यु हो गई थी और उस उन्होंने विद्रोह को संभाला था। कर्नल डूरेंड ने द्रौपदी बाई के विद्रोह को दबाने में सफलता हासिल की थी। किसने? कर्नल डूरेंड ने। इस प्रीलिम्स के फैक्ट को भी याद रखना, किसने की थी? कर्नल डूरेंड ने की थी। धार के जो क्षेत्र हैं वो इनकी ये आज भी उनकी प्रेरणादायी बनी हुई हैं और इन्होंने निडर होकर अंग्रेज़ों का विरोध किया था। इन्होंने जो रानी द्रौपदी बाई थी, इन्होंने अपनी सेना में अरबों को, अफगानों को और मकरानियों को नियुक्त किया था। तो अपन लिख सकते हैं कि निष्कर्षता निष्कर्षता अंग्रेजी हुकूमत के विरुद्ध क्रांति का झंडा बुलंद करने में मध्य प्रदेश की वीरांगनाएं भी कम नहीं रहीं। क्या बोलेंगे? निष्कर्षतः अंग्रेजी हुकूमत के विरुद्ध क्रांति का झंडा बुलंद करने में भारत की वीरांगनाएं भी पीछे नहीं रही हैं। तो ये हम इसमें फैक्ट जो है वो डाल सकते हैं। तो ये था हमारा ये वाला क्वेश्चन कि मध्य प्रदेश में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में महिलाओं का योगदान। अब हम जो कल पढ़ेंगे वो हम ये वाला क्वेश्चन पढ़ेंगे कि मध्य प्रदेश के जो अलग-अलग क्षेत्र हैं, मध्य प्रदेश के विभिन्न भागों में जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का विद्रोह हुआ था, उसको हमें सम, उसको मैं आपको करवाऊंगी कि किस प्रकार से विद्रोह हुआ था। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो। अब हम ये नेक्स्ट वाला क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। एक तारीख से, एक जनवरी से हम MPPSC prelims की क्लासेस भी करेंगे 2024 को टारगेट मानते हुए। Okay friends, thank you.